हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम K V S P R T paper का analysis करेंगे, जो कि 24 फरवरी 2023 को second shift में हुआ है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
एम ए होता है
यदि वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो क्वेश्चन पूछा गया था, second shift का क्वेश्चन है, आँख का पर्यायवाची नहीं है। तो उसमें जो ऑप्शन दिया था, राका जो है आँख का पर्यायवाची नहीं है, लेकिन आँख का जो पर्यायवाची है नेत्र, दृग, नयन, लोचन, चक्षु, अक्षि, अम्बक, दृष्टि और विलोचन, ये सभी जो है आँख के पर्यायवाची हैं। आगे देखते हैं, पूछा गया था इनपुट डिवाइस नहीं है और ऑप्शन में दिया गया था प्लॉटर, तो प्लॉटर जो है इनपुट डिवाइस नहीं है, यह एक आउटपुट डिवाइस है। आगे देखते हैं, सुनीता विलियम्स से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो सुनीता विलियम्स जो है अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा के माध्यम से अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी महिला रही हैं और पहली महिला जो थी वो कल्पना चावला थी। आगे देखते हैं, यह भारत के गुजरात के अहमदाबाद से संबंधित हैं।
ये नहीं ना प्राइवेट का?
इन्होंने एक महिला अंतरिक्ष यात्री के रूप में एक सौ पंचानवे दिनों तक अंतरिक्ष में रहने का विश्व कीर्तिमान स्थापित किया है।
अच्छा जब फॉर्म भराएगा तब बताना फिर करूँगा।
आगे देखते हैं, भारतीय मूल की नासा अंतरिक्ष यात्री सुनीता विलियम्स ने अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन के बाहर 50 से और 40, 50 से और 40 मिनट के साथ एक महिला द्वारा सबसे अधिक स्पेस वॉक के समय का रिकॉर्ड बनाया है।
इसमें है रेगुलर प्राइवेट लाइक पुराना है। ओनली पास और
आगे देखते हैं, वह कल्पना चावला के बाद अंतरिक्ष में जाने वाली भारतीय मूल की दूसरी अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री थीं। आगे देखते हैं अदर टॉपिक्स। कल्पना चावला अंतरिक्ष में यात्रा करने वाली पहली भारतीय महिला रही हैं और रवीश मल्होत्रा ने सोयूज़ टी इलेवन पर राकेश शर्मा के लिए बैकअप के रूप में काम किया था। यूरी गागरिन अंतरिक्ष में जाने वाला, जाने वाले पहले व्यक्ति थे और नील आर्मस्ट्रांग जो हैं चंद्रमा पर उतरने वाले पहले व्यक्ति थे। आगे देखते हैं, टेफ्लॉन से संबंधित क्वेश्चन पूछा गया था। टेफ्लॉन जो है इसका गलनांक अधिक होता है, जिस कारण यह अन्य पदार्थों के साथ आसानी से अभिक्रिया नहीं करता है। इसमें गैर चिपकने वाले गुण होते हैं, इसी कारण इसे कई बर्तनों के, बर्तनों के तलों में और अन्य वस्तुओं में उपयोग किया जाता है। टेफ्लॉन जो है एक फ्लोरोकार्बन है।
टेफ्लॉन का रासायनिक सूत्र होता है C two H four N. Next question पूछा गया था, पिचर प्लांट से क्वेश्चन भी पूछे गए थे। तो यह जो है मेघालय, इंडोनेशिया और ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इसमें नाइट्रोजन की कमी पाई जाती है और इसकी जो घड़े जैसी संरचना है वह पत्ती का रूपांतरण होती है। आगे देखते हैं सीएनजी। सीएनजी से भी क्वेश्चन पूछा गया है। सीएनजी का फुल फॉर्म होता है कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस और हिंदी में इसका मतलब है संपीड़ित प्राकृतिक गैस। आगे देखते हैं प्रदूषण। यह जो है सीएनजी गैस जो है यह प्रदूषण नहीं फैलाती है। यह अन्य ईंधनों जैसे पेट्रोल डीजलों के मुकाबले सस्ती भी होती है। आगे देखते हैं सीएनजी का मुख्य रूप जो है मीथेन से बना हुआ है। सीएनजी जो है मुख्य रूप से मीथेन से बनी हुई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था ऋतु प्रवास से, सीजनल माइग्रेशन। कुछ पक्षी एक निश्चित ऋतु में प्रवास करते हैं, जैसे कि ब्रिटेन में स्विफ्ट, आवावील, बुलबुल और कोकिल अर्थात कोयल। वे बसंत में दक्षिण से आते हैं एवं जनन करते हैं और पतझड़ में पुनः दक्षिण की ओर उड़ जाते हैं। आगे देखते हैं कुछ पक्षी जैसे कि फील्ड फेयर, स्नो बंटिंग व रेडविंग शीत आगंतुक हैं, क्योंकि ये पतझड़ में उत्तर से आते हैं और शीत ऋतु में रुकते हैं और बसंत में फिर उत्तर की ओर उड़ जाते हैं।
ये टीआरएस प्राइवेट के लाने रे नहीं कॉलेज के मानसिक होता है।
आगे देखते हैं एनईपी 2020 का जो फाउंडेशन स्टेज है, इससे क्वेश्चन पूछा गया था।
डायरेक्ट यूनिवर्सिटी में नहीं होता है प्राइवेट कॉलेज के लाने
तो फाउंडेशन स्टेज जो है नई शिक्षा नीति के फाउंडेशन स्टेज में तीन से आठ साल तक के बच्चों को सम्मिलित किया गया है।
हाँ यूनिवर्सिटी में ईटीसी डिपार्टमेंट है ना। हाँ।
फिर देखते हैं जिसमें तीन साल की जो है प्री स्कूल शिक्षा, जिसे कि प्ले स्कूल सम, प्ले स्कूल में सम्मिलित किया गया है। आगे देखते हैं जिसके अंतर्गत छात्रों का भाषा कौशल तथा शैक्षिक स्तर का मूल्यांकन किया जाएगा और उसके विकास में ध्यान केंद्रित किया जाएगा।
नेक्स्ट है मूलभूत चरण, जो ग्रेड टू तक प्री प्राइमरी कक्षा एक और कक्षा दो को कवर करता है। इसमें इसके अंतर्गत अच्छे व्यवहार, शिष्टाचार, नैतिकता, व्यक्तिगत और सार्वजनिक स्वच्छता, टीम वर्क और सहयोग आदि पर ध्यान केंद्रित करने के साथ खेल या गतिविधि आधारित शिक्षा को सम्मिलित किया गया है। आगे देखते हैं प्रारंभिक चरण, जो ग्रेड थ्री से फाइव को कवर करता है। धीरे धीरे प्ले आधारित सीखने से अधिक औपचारिक लेकिन इंटरेक्टिव कक्षा सीखने में बदल जाएगा। यह पढ़ने, लिखने, बोलने, शारीरिक शिक्षा, कला, भाषा, विज्ञान और गणित सहित विषयों में एक ठोस आधार तैयार करेगा। आगे देखते हैं, पूछा गया था पेडागॉजी क्या है। ऑप्शन में था टीचिंग आर्ट एंड साइंस। आगे देखते हैं, उष्णकटिबंधीय क्षेत्र का मौसम कैसा होता है? तो यह होता है शुष्क और आर्द्र। क्वेश्चन पूछा गया था दूध के पाश्चुरीकरण से, तो हाई टेम्परेचर पर देख लेते हैं। हाई टेम्परेचर और शॉर्ट टाइम पर इस विधि में दूध को एक सौ इकसठ फ़ारेनहाइट पर अर्थात इकहत्तर दशमलव सात अंश सेल्सियस पर पंद्रह से तीस सेकंड के लिए एकाएक गर्म किया जाता है और फिर ठंडा करते हैं। आगे देखते हैं लो लो टेम्परेचर पर, तो इसमें 145 फ़ारेनहाइट पर और अड़सठ दशमलव दो अंश सेल्सियस पर 30 मिनट के लिए गर्म करते हैं। मिट्टी से भी क्वेश्चन पूछे गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन था मिट्टी से, मिट्टी की परतों से क्वेश्चन था, देख लेते हैं। सबसे मिट्टी की जो मुख्य परतें होती हैं, मुख्यतः चार तरह की परतें होती हैं, जिसमें देखते हैं सबसे पहले ओ ऑर्गेनिक लेयर ह्यूमस, इसे मृदा के सबसे ऊपरी जैविक परत को ओ संस्तर कहा जाता है। इन जैविक संस्तरों का निर्माण पौधे एवं जंतुओं से प्राप्त जैविक पदार्थों के संचयन में होता है। आगे देखते हैं ए ह्यूमस के साथ ऊपरी मिट्टी के खनिज अर्थात मृदा संस्तर ए वह परत है जो खनिजों से निर्मित होती है। आगे देखते हैं बी सबसाइल, इसके अंतर्गत जमा खनिज एवं धातु लवण होते हैं। और सी में देख लेते हैं जो कि फोर्थ है। इसमें मूल चट्टान आंशिक रूप से अपक्षयित चट्टान है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।